सब्सक्राइब करें पीके बैक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट हैवी बैक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अच्ण ओै और प्रश्द जिए करा लाऔर हुआशी झार्प लेदेस्ट हैवी ज 6 एक पाँ लेखने के लेखने करें सिर्ष पहले को बाइग कि आ कि अ अज़ आपकी डिमांड पर मैं ये रिवियू करने जा रहा हूँ छुजुकी के जी आर वन फिफ्टी टूज़न एटीन मॉडल की तो आज हम इस बाइक का कम्प्लीट पैसिफिकेशन के साथ रिवियू करेंगे और साथ हम लास में बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और आज हम लेंगे इस बाइक का कुछ ज़्यादा ही दिमांड तो फिलाल आपका कैम की टाम जाए कि बगएर हम चलते हैं अपने से रिवियू की तरह तो फ्रेंट्स यह है आपके सुजूकी जी और वन फिप्टी सी सी की फर्स लुक यह जो के दो हजार अठार का मॉडल है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहां पर इसकी हैड लाइट की मैं आपको यहां पर फोकस करके भी दिखा देता हूं कि इसकी हैड लाइट में जो है Dual Mercury Burb is में यूज कियाके है जो कि आपको Aps and Downs के option दे रहा हुता है याणिक लेने के डिपर के option दे रहा होँता है और इसके लावा इसके चोटा बल भी एक हार्ट प्लास्टिक मडगार्ड इसमें लगाया गया है इसको मैं जरा चेक भी कर लेता हूँ तो यह हार्ट प्लास्टिक का मडगार्ड है यहां पर भी इनों ने मैटल वगारा यूज नहीं किया तो फरंट टायर की आफ स्टेट ग्रिप भी देख सकते हैं मैं आपको फोकस करके भी दिखा रहा हूँ यहां पर मैं आपको लाइट जिलाकर इस डिस्क प्रेक की जो है क्वालिटी भी दिखा देता हूँ तो फरंट यहां पर मैं आपको मजीद फोकस करके दिखा रहा हूँ की इसकी प्रेंट पर ड्यूल Piston Calibber systemًा ड्पानिक कासी है उसका जो है व्हालिटि कासी है उसके लाब finesकर आपको कलेर करता जो यह fav को lengths प्लेजिक टे sais्प्चिंपक साथ है और फ्रेंड अब बात कर लेते हैं इसके बैक टायर की आपको प्ताता चलों इसका जो बैक टायर है उसका जो साइज है वो 3.0 यानिके 90 by 90 18 अलाइनिम्स के साथ है और इसमें जो आपको ड्रॉम ब्रेक्स यूज की गी है और यहां पर जो बैक सिस्पेंशन उसकी बात करनों तो यह आपको एक स्विंग आर्म सिस्टेम इसमें लगाया गया है तो प्रेंज, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके मेटर में आपको स्पीड़ो मेटर की अप्षिन मिल जाती है, टेसे मेटर मिल जाता है और्डो मेटर मिल जाता है, फ्यूल गेज मिल जाता है यहां पर आपको जो है gegen indicator की option में मिलजातی है left, right यह center में यहां पर आपको जो है गिर indicator की option मिलजाती है यानि कि इस bike ने किसी भी किसमक्त की option meter में छोड़ी नहीं यहां पर और यहां पर आपको जो है अम देख सकते हैं यहां आपको lock के बार में आपको define करते ही कि इसके lock में यहां से ही आप इसको handle lock कर सकते हैं पुश करके इधर लाएंगे तो handle lock हो जाएगा यहां पर जाएंगे तो engine off, engine on की option आपको मिल जाएगी उसके इलावा इसके handle bar पर left side पर switch लगी, switch assembling की अगर हम बात करने तो सब से अपर आपको dipper की option मिल जाती है उससे नीचे आपको light की ups and downs की option मिल जाती है और ये आपको choke system मिल जाता है अगर आपका bike start नवा हो रहा हो तो इसको यहाँ पर करके आप kick मारेंगे तो आपका bike start हो जाएगा उसके लवा friends यहाँ पर आपको auto indicator की option मिल जाती है यह देखें आप इदर उदर करेंगे तो वापस अपनी जगाब रहाएगा प्रेस करेंगे तो आपके indicators off हो जाएगे उसके लवाब आपको नीचे horn की option मिल जाती है और अगर हम right side की बात करने तो सबसे उपर आपको जो है इसमें meter की lights की option मिल जाती है यहां पर रखेंगे तो light off यह meter की light जालगी यह आपकी headlight on हो गई और यहां पर जो है आपका system on नीचे आपको self start की option मिल जाती है यहां पर आपको यह चीज़ क्लियर करता जाओं के अभी मैं आपको जो है दो बंदी easily बैठ सकते हैं और back side पर जो है आपको यह जो है iron का grill लगा कर दिया गया है चोटा मोटा समान यहां पर रखने के लिए उसके लब आप back side पर देख सकते हैं कि single जो है इसमें light लगाएगी यह टेल लाइट जिसमें जो है single mercury bulb यूज किया गया इंडिकेटर पी आपने देख लिए इसके लबाब बैक side back mud guard प्लास्टिक का है और back tire की जो है zigzag grip square भी आप देख सकते हैं और back tire को जो है थोड़ा सा मोटा करके लिए गया गया है यहाँ पर यह चीज़ भी clear करता जो कि इसके जो टायर है front and back दोनों panther के लगाएगे हैं तो friends यहाँ पर बात कर लेते हैं इसके इंजिन की इसके इंजिन की जो डिस्प्लेश्पेटर 150cc है उसके अलावा इसके इंजिन है यह single cylinder four stroke ohc इंजिन है और इसमें जो है balance shaft यानि के balance shaft की option भी है जो के यह जो के vibration को कंट्रोल करता है उसके इलावा फ्रेंड्स यह एक ohc engine है five gears के साथ है पहला जो को जथे की लग जिसके जो रयाए फिर बाके यह जो है चार गीर पीछे की set पर लगते है और फ्रेंड्स की जिसकी चेन और फ्रेंड्स पहोर लगा गया यह एकinton का है इसके लवा फ्रेंड्स आपको बदागा चलोँं जया जो यहheric हैरा क्यायल्त क्वालिद्स है यहा यहां पर आपको ये भी बिताथा चलोंकिस का जो इंजिनude के साथ है और यहांपर अपको बतो किन्दीन के साथ है और यहां मैंना पूंधो पताया था कि एक classic engine यहां मैंने कि एक आवर φेंचेंजने है और ययां आपको इसका फ्यूल कंसम मिश्फ है यह एक कार्बुरेटर बेस है, यह मैं आपको इसके कार्बुरेटर की क्वालिटी को थीक तरह से फोकस करके दिखा रहा हूं यह नीचे आप देख सकते हैं, इसका रिक्टिफायर अलेक्टिक सप्लाई लगा हूए है, जो को पूरे बाइक को इलेक्टिक सप्लाई कर रहा हूता है किस तरह से किस बेस पर सप्लाई करना होता है और सामने जो है वो इसके से स्टार्ट की मोटर लगी है वो भी आप इसली देख सकते हैं उसके इलावा फ्रेंट्स आपको ये भी पताता चलूँ कि ये जो मॉडल है ये किक स्टार्ट मॉडल है इसके इलावा इसमें स्टार्ट की उप्शन भी आपको दी जाती है यनिकी, इसो है इसको आप किक से start भी कर सकते हैं और關上 स्टराट के option भी होज़े यहां पर आपके पास और इसमें जो silencerzar just किए गया है यह एक black coating silencer है यिन की यह heat up नहीं होता और यहां पर पीछे आपके साथ passenger बैटा है तो उसके पाँण रखने की भी बहुत अच्छा फुटरेस्ट है, क्वालिटी तो अच्छी है लेकिन प्राइस भी बहुत ज़ादा है, लाजमें प्राइस के बार में बात कुरूंगा, फिलाला पुर इसके जो है इस लेंसर देखें के इस लेंसर के ओपर जो इस टील कवर और हम इसके स्टॉक की बात करें, तो यह 56.6 mm इसका स्टॉक है और यहाँ पर आपको यह भी चीज़ क्लियर करता है, जो बहुत से लोग हमसे क्वेशन कर रहे होते है कि इसके और लो पावर में इसके आपको यह यह चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर करता है कि इस बाइक की जो हॉर्स पावर कंपनी ने बताए है वो 8.2 जो बताई गही है और यह कितनी है आर्पियम पर यह 8.2 HP पर यह ये 12 इसकी चीशाथ है और यह Euro 2 सिस्टम के साथ है और अगर हम इसके body की बात करें यह एक diamond type frame इसका body है और यहाँ पर आपको यह भी चीज़ क्लियर करता जाओं कि इसकी जो final drive है यह एक chain model है और फ्रेंट्स जब बात कर लेते हैं थोड़ सी इसके length के यानिके dimensions के बारे में और अगर हम इसके height की बात करें तो इसकी height है 1075 यानिके 1075 mm इसकी height है यहाँ पर फ्रेंट्स आपको wheelbase भी बताता जाता हूँ इसकी wheelbase है 1310 mm इसकी wheelbase है seat height की अगर बात करें तो इसकी seat height है वो 765 इसकी seat height है और अगर हम इसके net weight की बात करें तो 133 kg इसका weight है तो आपको बताना ये भूल गए कि इसकी जो कमपरेशन रेशो है यहां पर आपको यह चीज़ क्लियर करता है जो फ्रेंड्स इस पाइक की जो कमपरेशन रेशो है वो है 9.2 रेशो 1 उसके लावा फ्रेंड्स अब हम यहां पर बात कर लेते हैं इसकी टॉप स्पीड की आपको बताता चलों फ्रेंड्स इसकी जो टॉप स्पीड है जो के कमपनी हमें बताती है वो है 130 किलो मेटर पर होर के हिसाब से चलने की सलाइयत रखता है यह बाइक और साथ ही साथ आपको जो बाइक है यह 25 से 30 किलो मेटर करने की सलाइयत हमें इतना फ्यू लेवरिज हमें दे रहा होता है यह इतनी सलाइयत रखता है यहां पर मैं थोड़ सी बात करूंगा होंडा CB150F के बारे में उसकी लुक इस बाइक से बेहतर है और उसकी प्राइज भी जो है वो 162,000 यानि आपको लगा कर चेक रहा जा रहा है यह बाइक कैसा है सिंगल स्टैंड पर यह बाइक कैसा नदर आ रहा होता है लास्पे मैं कैमरे में भी बात करूंगा क्यों जो है सुजूकी ने इन बाइक्स की जो है इस बाइक की जो अपना यह जी आर वन फिफ्टी लॉंच की इस की इनों ने क्यों प्राइस बढ़ाई है और बहुत खास वजा मुझे पता लगी है आपने लास में जो है वीडियो देखनी है फेस के आगे में आपको भी बताने वाला हूँ फिलाल आप इस बाइक की फुल की लुक देख लीजिए 2,19,000 पे में बाइक ये बहुत महंगा है ब लेकिन यहां पर आपको एक चीज नहीं पसंद आई होगी वह है इसकी प्राइस जैसा के हमने देखा के लिफान कमपनी है बहुत से बाक्सवान में लाउंच कर रही है लेकिन उनकी जो प्राइस है वह काफी ज्यादा है जैसा के दो लाग पेंतालिस जार दो लाग इस तरह से जो है 150cc की बाइक सी जो प्राइस वो भी देखने में आ रही है जिस वन फिटी एसी मॉडल जो तो उसकी प्राइस थी एक लाग ठावन हजार उपे थी और सुजुकी को चाहिए था कि अधर उन्होंने ने निया मॉडल लाउंच करना है तो उसकी प्राइस जो ह कर लेते एक लाग सार जार रख लेते तो शायद सुजुकी का ये बाइक जो है भी इसकी सेल बहुत अच्छी होती देखें बाइक तो क्वालिडी वाइस बहुत अच्छा है बाइक में किसी चीज की कमी नहीं है और जो फिंशिंग व्यारा है और जो डिजाइन है वो अच जो है यह बाइक हमें पर्चेस करना चाहिए कि नहीं तो जब तक इस बाइक की प्राइज नीचे आती नहीं है आप ने इस बाइक को पर चेस कर रहे होंगे तो इसी वजह से वोग्यां जो होती है और फिलाल कंपनी की यह स्टेट्मेंट जरूर सामने आई है कि कि अगर कं पर चाहिए तो आपको कम से कम जो है 10,000 वेक्स में डिसकौन मेल जाएगा यानिके 2,10,000 पर आपको यह बाइक परने वाला है फिर भी फ्रेंड्स मेंगा है तो मेरे मताबिक इस बाइक की प्राइस है वह कम से कम जो है स्कौन मॉडल इसका परजेश जी एस फंफिटी एस फंफिटी एस फंफिटी एक थावन हजार रुपेका है और इनका सिंपल मॉडल है जी एस फंफिटी जो के साथ है उसकी प्राइस इन्होंने भी बढ़ा दी थी और रिसेंट इसकी जो प्राइस थी वह उन लैक थिए यहां पर यह चीज़ करने के बाद हमें तनी जद़ा प्राइस दे दी तो यहां पर यह तो लोगों ने यह चीज़ सोची क्यों है यार हम CB150F ही देखें और इस दुरान जब CB150F की सेल उपर गई तो होंडा वालों ने भी जो है अपने मुझ को खोल लिया और उनों ने भी जो अपनी तीन हजार प्राइस को उपर कर दिया तो फ्रेंज नीचे आपने मुझे कमेट्स करके जुरूर बताना कि आपकी इस बारे में क्या राए है और आप क्या कहना चाहते हैं दिल खोल कर नीचे कमेट्स कीजिए और अगर आपको ये वीडियो चे लिए तो उसको कर दीजे लाइक और दिखा दीजे अपना प्यार लास्ट में आपका होस्त असलाना में आपसे इजाज़त चाहेगा इस द्वाक साथ के अलापको मेशे खुश रखे मुझे अपनी धुआ में याद रखेगा अपना बहुत बहुत ख्यार रखेगा अल्हाफेज